Hello and welcome students, कैसे हो सारे के सारे? उम्मीद करता हूं सब लोग एकदम तगड़े होंगे। आज हम बात करने वाले हैं uniform motion और non-uniform motion के डिफरेंस के बारे में। अगर आपको डेफिनेशन की बात करूं तो एक बॉडी जब इक्वल डिस्टेंस ट्रैवल करती है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में तो कहलाता है कि बॉडी uniform motion में है। लेकिन तब एक बॉडी अनइक्वल डिस्टेंस ट्रैवल करती है इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में तो कहलाता है कि बॉडी non-uniform motion में। इसको एक example के तौर पे समझो। मान लो आप एक बॉडी हो, बॉडी ही हो और आप वॉक कर रहे हो। अगर आप हर एक मिनट में पांच मीटर चलते हो, मतलब पहला मिनट पांच मीटर, दूसरा मिनट वापस पांच मीटर, तीसरा मिनट वापस पांच मीटर, तो अगर आप देखोगे तो हर एक मिनट में आप पांच पांच मीटर चल रहे हो, मतलब आप uniform motion में हो। लेकिन इसका उल्टा समझ लीजिए, आपने एक मिनट में पांच मीटर चल रहा, दूसरे एक मिनट में आपने दस मीटर चल लिया और तीसरे एक मिनट में आपने सिर्फ दो ही मीटर चला, मतलब हर एक एक मिनट के अंदर आप अपना डिस्टेंस बदल बदल कर रहे हैं, मतलब आप अब non-uniform motion में है। अगर इसकी ग्राफ की बात करूं, अगर आप uniform motion को ग्राफ बनाओ डिस्टेंस वर्सेस टाइम का, तो हमेशा आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलेगा। मतलब अगर आप इसको कंसिडर कर लो one minute, two minute, three minute, four minute, यहां पे आप पांच पांच मीटर का डिस्टेंस ले लो, तो अगर आप देखोगे तो हर एक मिनट के इंटरवल के अंदर बॉडी जो है इक्वल डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है। पहला मिनट पांच मीटर, दूसरा मिनट वापस पांच मीटर, तीसरा मिनट वापस पांच मीटर, मतलब बॉडी हर एक मिनट के अंदर पांच पांच मीटर चल रही है। इसी के सामने जब आप non-uniform motion का ग्राफ बनाओगे, same time, time interval same है, लेकिन अब बॉडी अनइक्वल डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, अब बॉडी अलग अलग चल रही है, ऐसे चल रही है। मतलब इसमें आप देख पाओगे कि हर एक मिनट के अंदर बॉडी कोई परफेक्ट डिस्टेंस ट्रैवल नहीं करी, वो बदल बदल कर रही है, मतलब ये हो जाएगा non-uniform motion. आपको याद सिर्फ ये रखना है, equal distance equal interval uniform motion, unequal distance equal interval non-uniform motion. उम्मीद करता हूं आपको uniform motion और non-uniform motion के डिफरेंस के बारे में पता चल गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को LIKE करें, शेयर करें, COMMENT करें। मिलता हूं फिर मैं आपको नेक्स्ट एक इंटरेस्टिंग शॉर्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe and take care.